दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जॉन रस्किन की एक important writing unto this last के ऊपर बात करेंगे। ये दोस्तों एसेस का एक कलेक्शन है और इसको लिखा था जॉन रस्किन ने। तो चलिए दोस्तों, सिंपल से इस एसे को समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसका बेल आइकन प्रेस कर और क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's begin. दोस्तों, ये जो राइटिंग है अनटू this last, यहाँ पे दोस्तों ऑथर ने चार एसेस को डिस्कस किया है। ये बेसिकली एक आ, कुछ एसेस का कलेक्शन है, चार एसेस का कलेक्शन है ये। तो यहाँ पे चार एसे को जॉन रस्किन ने डिस्कस किया है। तो सबसे पहला जो एसे है इसका नाम है दी रूट्स ऑफ ऑनर। दोस्तों, दी रूट्स ऑफ ऑनर में जॉन रस्किन ने बात किया है वर्क्स में इक्वलिटी के ऊपर। जो काम है वहाँ पे इक्वलिटी कितना ज़रूरी है, वर्क फील्ड में इक्वलिटी कितना ज़रूरी है, उसके ऊपर उन्होंने बात किया है। जॉन रस्किन के हिसाब से जितने भी एम्प्लॉय एक वर्क वर्क फील्ड में काम करते हैं उन सभी को इक्वल मनी, इक्वल रेस्पेक्ट देना चाहिए उनके कामों के लिए। सबको इक्वली ट्रीट करना चाहिए उनकी ऑनर के द्वारा। वर्क फील्ड में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो भी काम कर रहे हैं वो सभी एम्प्लॉयज़ है, वो सभी ह्यूमन है, तो उन सभी को इक्वल ट्रीट करना चाहिए, इक्वल जो मनी है वो देना चाहिए। वर्क फील्ड में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। तो ऐसे वन में उन्होंने इसके ऊपर बात किया है। दूसरा दोस्तों जो ऐसे है उसका नाम है द विंस ऑफ वेल्थ। यहाँ पे दोस्तों रस्किन ने बात किया है सोसाइटी में रिच और पुअर के ऊपर, कि हमारे सोसाइटी में दो साइड है, रिच है पुअर है, दोनों ही साइड हमारे सोसाइटी में रहते हैं। लेकिन जो जो रिच साइड है वो सोसाइटी का एक पार्ट है। मतलब हमारे सोसाइटी में अगर ट्वेंटी परसेंट लोग रिच है तो एट्टी परसेंट लोग लोग पुअर है, गरीब है। इसलिए हमारे सोसाइटी में इक्वलिटी नहीं दिखाई पड़ता, क्योंकि हमारे सोसाइटी में रिच लोगों की संख्या कम है और पुअर लोगों की संख्या ज़्यादा है। जब हमारे देश में, जब हमारे सोसाइटी में, सॉरी, जब हमारे सोसाइटी में सभी लोग इक्वल होंगे, इक्वली रिच होंगे, तभी हमारे सोसाइटी में जो डार्क साइड है वो जाएगा। तो इसके ऊपर दोस्तों उन्होंने सेकंड जो ऐसे उसमें बात किया है। थर्ड ऐसे दोस्तों इसका नाम है क्वी जुडिकेटिस टेराम। इस ऐसे में दोस्तों ऑथर ने बात किया है जस्टिस के ऊपर और इनजस्टिस के ऊपर इकोनॉमिक एक्टिविटी में। उन्होंने ये कहा है कि हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटी में जैसे कि वेल्थ हो गया, उसके बाद मनी हो गया, उन सभी को उन्होंने इस ऐसे में डिफाइन किया है अपने तरीक़ों से। उन्होंने कहा है कि हमारे सोसाइटी में जस्टिस इनजस्टिस दोनों हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी में, लेकिन इनजस्टिस ज़्यादा है। कभी किसी को कम मनी मिलता है, कभी किसी को ज़्यादा मनी मिलता है।
return of their work. तो हमारी सोसाइटी में जो करप्ट पर्सन है वो क्या करते हैं, वो इनजस्टिस करते हैं अच्छे लोगों के साथ, इकोनॉमिक जो एक्टिविटी में वो करप्ट करते हैं। अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी एक करप्ट पर्सन के हाथ में लग जाए तो हमारे सोसाइटी में जो इकोनॉमिक इनजस्टिस है वो ज़्यादा होगा, वो फ्लरिश करेगा। उसके बाद दोस्तों जो लास्ट ऐसे है इसका नाम है एड वेलोरम। इस ऐसे में दोस्तों ऑथर ने बात किया है इकोनॉमिक टर्म्स के ऊपर, जैसे कि वेल्थ हो गया, प्राइस हो गया, उनके ऊपर बात किया है। और उन्होंने वेल्थ, प्राइस, ये सब चीज़ों का जो इकोनॉमिक टर्म्स है इनको अपने तरीक़ों से इनका रियल मीनिंग को उन्होंने बताया है। उनके हिसाब से इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक इक्वलिटी तभी आएगा जब हमारे देश, जब हमारे सोसाइटी में इक्वल मनी डिस्ट्रीब्यूशन होगा, इक्वल जो ट्रीट डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तभी हमारे सोसाइटी में जो इकोनॉमिक जो करप्शन है, इकोनॉमिक जो इनजस्टिस है वो दूर होगा। तो इसी तरह दोस्तों इस ये जो वर्क है अनटू दिस लास्ट, ये दोस्तों चार ऐसे का एक कलेक्शन है। तो हमने सभी ऐसे को, ऐसे का जो सेंट्रल आइडिया है इस पोएम, इस वीडियो में बात किया है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, आज के लिए इतना ही। गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।